दोस्तों, हमारे कई व्यूअर्स ने हमें कमेंट करके ये बताया है कि dhani वाले कुछ अमाउंट के ड्यू को लेकर के हमें कॉल करके धमकी दे रहे हैं कि हम केस कर देंगे, नहीं तो पैसा जल्द से जल्द जमा करो। तो क्या वो लोग सच में केस कर देंगे? सच में केस हो जाता है? तो आज हम इसी के बारे में इस वीडियो में डिटेल में बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, अगर आपने किसी भी तरह का पर्सनल loan, क्रेडिट कार्ड या फिर एनबीएफसी कंपनीज का क्रेडिट लाइन कार्ड लिया है, उसे खर्च किया है, अमाउंट अगर छोटा है, छोटा अमाउंट का कोई डेफिनेशन नहीं होता, तो अमाउंट अगर छोटा है, छोटे अमाउंट में कोई भी केस वगैरह के मामले में नहीं जाता। क्यों नहीं जाता, थोड़ा सा इसको मैं डिटेल में बता देता हूं। देखिए, मान लीजिए पांच हजार रुपया आपका ड्यू है, क्रेडिट कार्ड का हो, क्रेडिट लाइन का हो, dhani कार्ड का हो या फिर पर्सनल loan का हो। पांच हजार रुपए की रिकवरी के लिए अगर कोई केस करेगा तो समझिए कि वो बड़ा मूर्ख इंसान है। इसलिए कि हर बार कोर्ट का चक्कर लगाना यानी कि एक लंबा समय रखना। दूसरी चीज कि केस लड़ने के लिए एक वकील भी हायर करना पड़ता है और वकील का जो चार्ज होता है पर विजिट, या यूं कहिए कि पर सुनवाई हजार से पंद्रह सौ रुपये, ये मिनिमम चार्ज बता रहा हूं, पर सुनवाई हजार से पंद्रह सौ रुपये होते हैं। कोई ऐसा केस आज तक हमने नहीं देखा कि एक ही सुनवाई में रफा दफा हो जाता। केस का मामला बड़ा लंबा चलता है, छह महीना, साल भर, दो साल, पांच साल। सुनवाई की बात करें तो एक एक केस में बीस बीस सुनवाई होती है। तो आप बताइए कि पांच दस हजार रुपए की रिकवरी के लिए एक तो इतना ज्यादा लंबा समय रखना, दूसरा कि हर एक सुनवाई पर वकील को फी देना, ये तो भाई जितना रिकवरी नहीं करेंगे उसका कई गुना ज्यादा तो ये फी के रूप में वकील को दे देंगे, और जो समय जाएगा, समय की बर्बादी होगी, वो होगा अलग। तो देखिए, केस तो छोटे मोटे अमाउंट में बिल्कुल भी नहीं होता है। आपने कभी नहीं सुना होगा कि उसने बीस हजार रुपए का क्रेडिट कार्ड का पेमेंट नहीं किया तो उसके ऊपर केस हो गया और उसे जेल हो गई। नहीं होता है, नहीं होता है। मैं क्लियरली कह दे रहा हूं कि नहीं होता है, चाहे पर्सनल loan हो, क्रेडिट कार्ड हो या फिर क्रेडिट लाइन कार्ड हो, किसी भी तरह के loan या क्रेडिट कार्ड के मामले में छोटे अमाउंट पर केस बिल्कुल भी नहीं होता है। तो ये बात अपने जहन से बिल्कुल भी निकाल लीजिए। अगर कोई हर बार कॉल कर करके ये धमकी दे रहा है कि पेमेंट करो नहीं तो केस करेंगे, तो समझिए कि वो रिकवरी टीम का बंदा है। रिकवरी टीम के बंदे कॉल करके अलग-अलग तरह के हथकंडे अपनाते हैं पैसे रिकवर करने के लिए। हाँ, लेकिन एक और चीज मैं कहूंगा कि अगर आपके पास पैसे हैं तो पैसे आप जमा कर दें, इससे आपका सिविल स्कोर जो है उस पर इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, खराब नहीं होगा। और जितना ज्यादा लेट करेंगे, जितना ज्यादा देरी करेंगे पेमेंट करने में, या फिर पेमेंट ना करने का मन बिल्कुल भी बना लिया है, तो फिर पूरा का पूरा इंपैक्ट, पूरा का पूरा प्रभाव आपके सिबिल स्कोर पर पड़ेगा, सिबिल रिपोर्ट पर पड़ेगा, जिसको लेकर के बाद में आप या तो पर्सनल loan या किसी भी तरह का loan नहीं ले सकते, आपको क्रेडिट कार्ड नहीं मिलेगा, आपको क्रेडिट लाइन का किसी भी तरह का क्रेडिट नहीं मिलेगा। तो ये आप समझ लीजिए। मैंने अपने पिछले वीडियो में भी कई बार इस बारे में बात की है कि अगर आपके पास पैसे हैं, पैसों का इंतजाम हो सकता है, आज नहीं 10 दिन, 20 दिन, 50 दिन या महीने भर बाद अगर इंतजाम हो जाए, आप इंतजाम करके पेमेंट कर दें ताकि आपका सिबिल स्कोर ठीक ठाक बना रहे और इन द फ्यूचर आप अगर कभी भी किसी भी तरह का कोई लोन लेना चाहें तो आपको कोई दिक्कत का सामना ना करना पड़े। ठीक है, तो केस वाला मामला तो आप एकदम माइनस करके चलिए कि केस बिल्कुल भी नहीं होता है छोटे मोटे अमाउंट के रूप में। छोटा मोटा अमाउंट कितने को कहते हैं इसका कोई डेफिनेशन नहीं है। कई बार पचास हजार भी छोटा अमाउंट कहलाता है, कई बार एक लाख रुपया भी छोटा अमाउंट कहलाता है। यह डिपेंड करता है कि बैंक के किस अमाउंट को छोटा मानती है, एनबीएफसी कंपनीज किस अमाउंट को छोटा मानती है। अब देखिए, हमारे साथ जो केस हुआ था dhani को लेकर के, तीन रुपये पचहत्तर पैसे या लगता है तीन रुपये चौरानवे पैसे की रिकवरी लगता है कई बार dhani वालों ने कॉल कर करके किया। बताइए, ये चिंदी चोरी कहलाएगा भाई। तीन रुपये चौरानवे पैसे की रिकवरी अगर कोई बार बार कॉल करके करता है तो ये चिंदी चोरी कहलाता है। तो हो सकता है कि dhani वालों के लिए तीन रुपये चौरानवे पैसे ही बहुत बड़ा अमाउंट होता होगा, लेकिन कई एनबीएफसी कंपनीज बैंक्स के लिए बीस हजार, पचास हजार, लाख लाख रुपए तक का अमाउंट भी छोटा अमाउंट में गिना जाता है, छोटे अमाउंट के रूप में देखा जाता है। अब देखिए, dhani के केस में कोई मुकदमा नहीं हो सकता, एक और रीजन है। वो रीजन ये है कि dhani ने अब अपना dhani स्टोर शुरुआत कर दिया है। जाहिर सी बात है कि वो अपने कस्टमर्स के साथ रिलेशन खराब नहीं करेगी, क्योंकि अगर अपने कस्टमर्स के साथ रिलेशन खराब करेगी तो मार्केट में निगेटिव फीडबैक जाएगा, जिससे कि उसके dhani स्टोर पर भी बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा। तो इस हिसाब से भी अब केस वगैरह का कोई मामला बनता ही नहीं है। तो किसी के ऊपर अगर ड्यू है, अगर गलत तरीके से ड्यू आ गया है, तब तो मैंने हमेशा सपोर्ट किया ऐसे लोगों को कि भाई अब कभी पेमेंट ही मत करो। अगर गलत तरीके से आपके ऊपर पेमेंट चढ़ाया गया है, गलत तरीके से आपके ऊपर पेमेंट के लिए कॉल किया जा रहा है, तो आप पेमेंट बिल्कुल मत कीजिए। लेकिन अगर आपकी जानकारी में सही तरीके से आपके ऊपर ड्यू है, तो अगर आपके पास पैसों का इंतजाम है तो पेमेंट कर दीजिए, नहीं है तो कोशिश कीजिए, फिर भी नहीं हो सकता है, बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, तो आप बिल्कुल ये मान के मत चलिए कि हमारे ऊपर केस हो जाएगा और हम जेल चले जाएंगे। तो कुछ लोगों ने जो हमें कमेंट करके लिखा था कि भाई dhani वाले कॉल कर करके हमें केस करने की धमकी दे रहे हैं, बिल्कुल आप इस धमकी को समझ लीजिए कि वो रिकवरी टीम के लोग हैं और वो रिकवरी टीम के लोग आपसे पैसे लेने के लिए अलग-अलग तरह के हथकंडे अपना रहे हैं, केस करने की धमकी दे रहे हैं। इसलिए डरने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, केस बिल्कुल भी नहीं होता है। केस होने का सिर्फ एकमात्र रीजन होता है कि अगर आपने फ्रॉड किया है, अगर आपने फर्जी डॉक्यूमेंट दिया है, अगर आपने गलत एड्रेस दिया है, तो फिर जो है क्रिमिनल केस बनता है, जो कि आईपीसी 420, ठीक है, 420 का केस बनता है और वो केस होता है फ्रॉड का, जालसाजी का। तो अगर कॉल करके बार-बार आपको केस करने की धमकी दी जा रही है तो इसको लेकर के ज्यादा परेशान होने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो चलिए आज तक के लिए इतना ही। इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोग साथ शेयर करें और इस तरह के वीडियोज के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें।